आज हम चपन कदू को इस तरह के से बनाएंगे, कि आपको बहुत ही स्वाधिस्ट लगेगा खाने में, इसको बनाना बहुत ही असान है, कम समय में तयार हो जाता है, इस तरह के से जरूर बनाएगा, दोस्तों अगर आपको यह रेस्पी अच्छी लगे, तो रेस्पी को यह मेडियाम साइज का है, इसको बनाना बहुत ही असान है, और खाने में यह बहुत ही रिष्टी होता है, कम समय में तयार हो जाता है, मैंने एक किलो चपन कदू को अच्छे से पहले साबुती धो लिया है, तो आब इसे काड़ते हैं, चपन कदू को आपको इस तरह के सा क करेंगे, तो यहां पर मैंने चपन कदू को आगे पीछे से काट के रख लिया है, दोस्तो काटने से पहले आपको चपन कदू को अच्छी तरीके से बाहर से दोना होता है, क्यूंकि इसे हम छीलते नहीं है, सीधा छीलते के साथी इसे बनाया जाता है, अब हमने इसके लगाना है नहीं तो इसके लग---लग peel हो जाएंगे तो इस तरिके सब आपको इसमें 2 cut लगाने हैं ताकि इसके अंदर हम77 स्ट्रपिंग कर सके और यह खाने में 10 लगे इस तरिके सा हमने सारी चपन qadduy को ton cut है श्केएद है, तारे छपन कदो को हमने मसाले करने के लिए दो कट लगा के रख लिए हैं अब इसके लिए श्टपिंग मसाला तयार करते हैं कि मैंने एक पेन रख लिया है आप अपने प्रह्च में उस हिसाब से आपको यहाँ पे मसाले तयार करने होंगे इसी में मैं डाल दूंगा डेड़ चमच सौप आदा चमच मेति दाना आदा चमच काली सरसू आदा चमच काली मेच डेड़ चमच धनियाप साबुत वाला नॉर्मल खाने वाला चमच लिया है हलका सा दो मिन तक भून लेना है अब हमने मसालो को दो मिन तक भून लिया है मसालो की खुजबू आने लगी है तो इन्हें हम ठंडा करके ग्राइड कर लेंगे इन्हें डालेंगे मिक्स के जार में और इन्हें हमने पीस लेना है तो इन्हें हम पीस लेते हैं तो यहाँ पे ह आदे चमच हल्दी, आदा चमच चाट मसाला इसकी जगा पे आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं आदे चमच डालोंगा इसमें काला नमक, चोथाई चमच सपेद नमक दोस्तों जो ये मसाला मैं घर में तयार कर रहा हूँ इससे यह टिंडे बहुत ही टेस्टी बांगे, मसाले के खुसबू भी आईगी तो इन्हें हम पहले ऐसे mix कर लेते हैं मसालो को हमने अच्छे से mix कर देना है मसालो को थोड़ा सा गीला करेंगे मैं जिसमें डाल दुगा हमें थोड़ा सा सर्चक ऑईल जिससे मसाले टिंडे के अंदर टिके रहेंगे ओयल को भी इसके साथ अच्छे से मिला लेंगे इला करके इस तरीके का बना लिया है अब हम इसे टिंडे के अंदर स्टापिंग करेंगे टिंडे लिया है इसमें कट लगाए है इसके अंदर हम मसाले को स्टापिंग करेंगे सारे टिंडे के अंदर हम इस तरीके से अच्छे से ये मसाले स्टापिंग कर लेंगे इस तरीके से आपको टिंडे को अच्छे से स्टापिंग कर लेना है तो सारे टिंटों को हम इसी तरीके से अच्छे से मसाले से स्टाफिंग कर लेंगे अंदर मसाला स्टाफिंग कर लिया है जो मसाला यहाँ पर बाकी बचावा है इसे हम बाद में डालेंगे तो किस तरीके से डालना है मैं आगे आपको बताऊंगा पूरी वीडियो को end तक देखिएगा दोस्तों अब हमने एक कड़ाई ले ली है इसके अंदर हम डालेंगे table spoon oil आप यहाँ पे सरसुका oil भी ले सकते हैं oil को हमने अच्छे से गरम करना है oil अच्छे से गरम हो गया है gas को यहाँ पे low कर देंगे और एक-एक करके हमने इन टिंडों को सीधा-सीधा इसके अंदर डाल देना है इस तरह के से हमने सारे के सारे टिंडे इसके अंदर डाल दिये हैं और अब हमने लोग लेंपर इसे पांच-साथ मिंट के लिए धटके ब्राठ लेना है अब दोस्तो इसे तो दोस्तों अब इसे 57 मिन्ट हो गई हैं, काफी पग गए हैं, तो अराम से आपको इन्हें अलटा-पल्टी करना है, ताकि इनका मसाला जो है, निकलेना, उन्हें जो मसाला यहां पर बचा के रखा हुआ है, ये वाला के उपर ऐसे करके डाल देना है, थोड़ा समय से और ढ कर दोंगा, अब हमारी ये भरवा टिंडे बनके तयार हो गये हैं, इसे हम सौप कर लेते हैं, तो ये अब हमारा भरवा टिंडा यहाँ पे तयार हो गया है, एक भारी इस तरीके से जरूर बनाएगा, साती इस वीडियो को लाइक, सेयर, और साती अगर आपने अविजिता जी चीया सरस्वीच चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजिएगा वीडियो देखने के लिए धन्यावाद थांके पॉर वाचिंग चीया सरस्वीच चैनल